Hello friends, welcome back in my channel Home Spices. मैं हूँ रुचि और आज मैं बनाऊँगी फटाफट और सिंपल तरीके से egg bhurji. तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। पैन में दो बड़ा चम्मच Oil लेंगे और थोड़ा सा Butter लेंगे। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ तीन से चार हरी मिर्च, एक बड़ा चम्मच अदरक और एक बड़ा चम्मच लहसुन। इसे अच्छे से भून लेंगे। जब ये हल्का भुन जाए उसके बाद इसमें प्याज डालेंगे। प्याज मैंने एक बड़ा वाला लिया है। इसके बाद मैं इसमें सॉल्ट डाल रही हूँ। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के हिसाब से लें। नमक डालने से प्याज जो है वो जल्दी गल जाएगा। प्याज जब अच्छे से भुन जाए उसके बाद इसमें टमाटर डालेंगे। टमाटर को अच्छे से गलने देंगे। इसके साथ ही मैं इसमें कुछ सूखे मसाले डाल रही हूँ, जिसमें मैं दो छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच Black pepper और दो छोटा चम्मच Pav bhaji masala डाल रही हूँ। ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, लेकिन अगर आपको चटपटी सी egg bhurji चाहिए तो आप ये मसाला ट्राई कर सकते हो। मसाला जब अच्छे से भुन जाए इसके बाद इसमें अंडा डालेंगे। अंडे को पहले बॉयल कर ले, उसके बाद उसे इस तरीके से छोटे-छोटे पीस में काट लें। Egg bhurji बनाने के कई तरीके हैं। कुछ लोग कच्चा अंडा भी डालते हैं, लेकिन कच्चे अंडे की एक स्मेल होती है जो सबको पसंद नहीं आती, इसलिए मैं egg bhurji इस तरीके से बनाना पसंद करती हूँ। अब इसे हल्का सा भून लेंगे। इसमें फिर ऊपर से हल्का सा धनिया पत्ता डालेंगे और इसे चला लेंगे। मुझे और मेरी फैमिली को ये egg bhurji बहुत ज़्यादा पसंद है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, मुझे उम्मीद है आपको भी पसंद आएगी। तो egg bhurji हमारी रेडी है, चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। जल्दी ही मिलती हूँ फ्रेंड्स फिर से एक नए रेसिपी के साथ।